शो के नवीनतम ट्रैक में दिखाया गया है कि सई और विराट का रिश्ता पाखी के अंतहीन नाटक के साथ टुकड़ों में है। यह भी देखा गया कि सई विराट से दूर थी, जहां सनी विराट को एहसास कराती है कि सई उससे प्यार करती है और इसलिए वह हालांकि जहां आगे सई ने विराट के प्यार का परीक्षण करने का फैसला किया, जहां सई ने विराट से पूछा कि क्या वह ईर्ष्या करेगा यदि वह किसी ऐसे व्यक्ति से बात करेगी, जहां विराट ने मना कर दिया। यह नाटक और भी रोमांचक होगा जहां सई किसी आदमी को लाएगी ताकि विराट को जलन हो, ताकि वह उसके लिए प्यार का एहसास कर सके। यह देखना दिलचस्प होगा कि शो में अगला ट्विस्ट क्या होगा। विराट और सई का मध्यरात्रि में टकराव होता है जब विराट सई से पूछता है कि क्या वह पाखी से उसकी बातचीत से प्रभावित है। सई इसे सामान्य कहती है और पूछती है कि क्या वह उसकी जगह पर होगा और उससे परेशान नहीं होगा। विराट उनकी जगह होते तो प्रभावित होने से इनकार करते हैं। इस प्रकार सई ने विराट को सबक सिखाने और उसकी सीमा का परीक्षण करने का फैसला किया कि जब तक वह किसी और के साथ उसकी निकटता से प्रभावित नहीं होगा। दिलचस्प बात यह है कि पाखी द्वारा मोहित और सई के रिश्ते पर सवाल उठाने के बाद सई को विराट को परखने का एक अच्छा मौका मिलता है। सई मोहित से मदद लेती है और दोनों विराट के खिलाफ अपना मिशन शुरू करते हैं। आने वाली कहानी काफी आशाजनक है लेकिन प्रफुल्लित करने वाली है क्योंकि सई और मोहित जानबूझकर विराट के सामने अभिनय करना शुरू करते हैं ताकि उनकी सीमा का परीक्षण किया जा सके। सई अच्छी तरह से जानती है कि पाखी निश्चित रूप से विराट को उसके और मोहित के खिलाफ उकसाएगी, इसलिए वह मोहित को अपनी योजना के लिए सबसे उपयुक्त पाती है। साथ ही मोहित भी चाहता है कि विराट को सई की पीड़ा का एहसास हो और इस तरह वह भी सई के साथ खेलता है। मोहित सई के लिए विशेष कॉफी लाता है जिसमें वे दोनों हंसते हैं और उल्लासपूर्वक बात करते हैं और विराट को बेचैन और उत्सुक छोड़ देते हैं। यह देखना वाकई आश्चर्यजनक होगा कि मोहित और सई आखिरकार विराट को कैसे बोलेंगे और महसूस करेंगे कि जब वह पाखी से बात करता है तो सई किस दौर से गुजरती है।